तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आप पेटीएम यूज़ करते हैं, पेटीएम का एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हैं और जब आप login वाले मतलब साइन इन या फिर login करने जाते हैं, ठीक है, इस वाले पेज पर आप आ चुके हैं, login वाला पेज है। अगर आपको ब्लैक स्क्रीन आती है तो जस्ट आप एग्जांपल के तौर पर समझ जाइए। अगर आपको यहाँ पर एरर लिखा आ जाता है जब आप login करते हैं एंड वहाँ पर एरर आ जाता है, अगर आपको बोला जाता है कि आपका जो login है वो डिसेबल कर दिया गया है या फिर एरर लिखा आता है जब हम login करते हैं, सिक्योर login सिक्योरली इस वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करते हैं, तो अगर आपको ये वाला एरर आता है तो क्या कर सकते हैं आप, क्यों ये आता है। तो बेसिकली देखिए यहाँ पर अगर आपको ये एरर आता है तो आपको कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, सीधा सा आपको जो है आपका प्ले स्टोर खोलना है और आपके जो है पेटीएम एप्लीकेशन को अपडेट करना है। वहाँ पर आपको लिखा भी आता है कि आपका जो पेटीएम का वर्जन है वो पुराना हो चुका है, ठीक है। पेटीएम का नया वर्जन आपको जब तक आप यूज़ नहीं करोगे तब तक वो login नहीं होगा। सिक्योरिटी के रीज़न के चलते जो है पेटीएम अपने जो पुराना वर्जन हो जाता है उसका login जो है बंद कर देता है, ठीक है। काफ़ी सारे लोग जो है पेटीएम का पुराना वर्जन यूज़ करते हैं क्योंकि उनके फ़ोन में नया वर्जन नया एप्लीकेशन नहीं चलता है, या फिर कुछ लोग मोड ई वगैरह यूज़ करते हैं तो उस वजह से यहाँ पर ये एरर आता है। तो आप क्या करेंगे, आप प्ले स्टोर में जाइए, पेटीएम एप्लीकेशन को अपडेट करवा लीजिए। काफ़ी सारे लोगों के फ़ोन में पेटीएम नहीं चलता है नया वर्जन, तो उस केस में आप जो है पेटीएम का एप्लीकेशन तो यूज़ नहीं कर पाएंगे, बट आप जो है उनकी वेबसाइट एक्सेस कर पाएंगे, ठीक है। गूगल में आएंगे, यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र ओपन कीजिए, पेटीएम लिखेंगे। जैसे आप पेटीएम लिखते हैं यहाँ पर आपको जो है पेटीएम की एक नंबर पर ही इस तरह की साइट देखने को मिलती है। काफ़ी मतलब सेम टू सेम ही आपको जो है इंटरफेस पेटीएम के एप्लीकेशन और वेबसाइट का मिल जाता है। जस्ट आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, ऊपर यहाँ पर आपको साइन इन का बटन है, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए इंटरफेस बिल्कुल सेम है। यहाँ पर आपका पेटीएम वॉलेट का मतलब डिटेल्स है, यहाँ पर passbook, Paytm wallet, UPI money transfer, bank वगैरह यहाँ पर सब कुछ है। उसके अलावा यहाँ पर सेम इंटरफेस है जैसे एप्लीकेशन में आता है, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं और इसे आप जो है होम स्क्रीन पर भी लगा सकते हैं, जैसे कि पेटीएम ऐप था। इसके लिए यहाँ पर आपको थ्री लाइंस के ऊपर क्लिक करना है यहाँ पर ऊपर, और यहाँ पर आपको जो है ऐड टू होम स्क्रीन करना है, ठीक है। यहाँ पर जैसे हम करेंगे तो आपका ये होम स्क्रीन पर आ जाएगा। बाकी आप जो है प्ले स्टोर से अगर आपका चल जाता है, प्ले स्टोर से चलता है एप्लीकेशन, तो इसे यहाँ पर अपडेट करवा दीजिएगा। उम्मीद है आप लोग समझ गए होंगे। वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें।